सब्सक्राइब करिए इस्टुमेंट गुरू यूटुब चैनल को और बैल आइकन को दबाईए लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरी इस नई वीडियो में दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर पढ़के समझ गए होंगे कि आज हम open loop और close loop system के बारे में बात करने वाले हैं तो दोस्तों आज मैं आपको example के साथ open loop और close loop system के बारे में complete information दूँगा तो दोस्तों open loop system क्या होता है दोस्तों open loop system एक simple process होता है जिसमें हम एक input देते हैं और हमारा वो process होके एक output generate करता है तो यह हमारा एक simple open loop system हो गया और दोस्तों close loop system क्या होता है close loop system में हमारा दोस्तो हम input देते हैं वो input हमारा process होता है और वो यह output हमारा निकलता है जैसा open loop में निकलता है बट दोस्तो उस output से हम एक feedback लेते हैं उस feedback से हम वो error calculate करते हैं और error calculate करके हम अपने input पे control कर सकते हैं तो दोस्तो यह हमारा main close loop system का एक work हो गया इसमें हमारा क्या हो गया हम feedback लिया हमने यह feedback लिया यह हमारा गया इसने हमारे errors बताए कि यह हमारे error है और इस error से जो हमारा input है इसको हम control करते हैं यह हमारा mainly control system का work होता है तो दोस्तों चलिए मैं आपको एक example के साथ आपको open loop और close loop system के बारे में बताऊंगा तो चलिए मैंने आपके लिए एक drawing प्रिपेर किया है तो चलिए मैं आपको बता जिता हूँ दोस्तों मेरी drawing अच्छी नहीं है बट फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि आपको जादे से जादा और अच्छी से अच्छा समझा सबहूं ताकि आप instrumentation को easily सीख सके तो दोस्तों यह एक example है open loop और close loop system का तो दोस्तों जैसे कि मैंने एक tank बनाया है यह हमारा एक tank है उसके अंदर हमारा एक level gauge लगा हुआ है दोस्तों mainly कोई भी tank होता है उसके अंदर level gauge लगा होता है अगर फिर भी level gauge नहीं लगा हो तो हमारा transmitter तो होता ही है तो दोस्तों हम-हम transmitter को लेके और पचास परसेंट कंट्रोल वाल ओपन चाहिए तो मैं पचास परसेंट कंट्रोल वाल को DCS से इंपूट दूँगा तो दोस्तों हमारा पचास परसेंट कंट्रोल वाल ओपन हो जाएगा यह हमारा एक simple open loop हो गया कि मैंने 50% command दी DCS से और हमारा control valve 50% open हो गया यह हमारा output मिल गया मैंने input दी हमारा control valve 50% open हुआ यह हमारा output हो गया तो यह हमारा जैसे कि मैंने बताया था input हो गया, process हो गया, output हो गया हमने input दी 50% की और हमारा process हुआ में क्या हुआ? हमारा wall open हुआ wall 50% जब open हो गया तो हमारा यह output मिल गया ये हमारा process हुआ open loop का तो चली है अब हम close loop की बात कर लेते हैं दोस्तो close loop में क्या होता है? हमें एक feedback चीह होता है तो दोस्तो अब हम feedback कैसे लेए? अब दोस्तो हम एक feedback लेंगे level transmitter से अब दोस्तों हमें क्या है हमें माल लीजे इसका जैसे कि मैंने 50% open दिया 50% open करके मुझे इसका level 50% control करना है कि मुझे tank का level 50% से ज़्यादा नहीं चीए और 50% से कम नहीं चीए मुझे 50% इसका level maintain करना है तो उसके लिए मैं feedback लेने के लिए एक level transmitter लगाऊंगा level transmitter मेरा level को measurement करेगा वो हमारे control वाल को feedback देगा कि हमारा अभी 50% से ज़्यादा जा रहा है ये कम जा रहा है तो open होना है ये close होना है तो दोस्तों ये एक auto में controller काम करता है दोस्तों ये एक PID controller होता है दोस्तों PID controller के ये मैं एक separate video बनाऊंगा और आपको inform कर दूँँगा मेरे social network पे कब PID controller की video आएगी तो दोस्तों चलिए मैं आज open loop और close loop पे बात कर रहा हूँ तो उस पे हम वापिस आते हैं तो इस condition में क्या होगा दोस्तों मैंने यहां पर एक transmitter लगा दिया हम transmitter से feedback लेंगे जैसे कि मैंने बताया feedback है और यह error है अब मान लिजे मैंने control loop को 50% का command दे दिया ये 50% open हो गया तो दोस्त अब 50% open होने के बाद हमारा मान लिजे level 50% control होता है बड़ दोस्तों ये 50% की जगा हमारा 60% चला गया तो हमारा जो level transmitter है ये हमारा 60% measure करेगा और हमारा control wall को signal देगा कि अपने 50% open किया बट हमारा level 60% हो गया और वो जो 10% का है वो error भी हमारा control wall को बताएगा तो control wall को हमारा एक input जाएगा वो input हमारा control wall को close करने के लिए होगा तो हमारा control wall वो close होगा और फिर 50% हमारा level maintain होगा जैसी हमारा 50% फिर से level maintain होगा ये control wall को continue feedback provide करता रहेगा तो दोस्तों ये हमारा एक system होगा Close Loop का जो हमारा एक Control में काम करता है यह हमारा Level Contractor हो जाएगा Level Contractor तो दोस्तों यह हो गया एक Level कंट्रोल करना किसी टंक का Close Loop में हम किसी भी Close Loop में Levelistol करेंगे वो हमारा इस Procedure से होगा यह हमारा एक Close Look का वरकिंग हो गया कि हमें एक Feedback चाहिए होता है हमारे input को control करने के लिए जैसे कि मैंने बताया है और वो feedback हमारा errors भी देता है कि हमारा कितना error आया अब हमारा 10% का error आया था तो वो हमारा गया और फिर से हमारा valve प्रोसेस हुआ वाल को 50% 50% की opening थी तो वाल कम open थोड़ा सा close हुआ और फिर उसने output दिया कि output में मुझे 50% level control करना है तो दोस्तों यह हमारा open loop और close loop के बीच में main difference है open loop हमारा एक simple system होता है जिसमें हमारा कोई feedback नहीं होता है और close loop में हम एक feedback लेते हैं तो दोस्तों आपको open loop और close loop के ओपर ये video कैसे लेगी मुझे जुरूर comment box में बताईएगा आज के लिए इतना ही फिर से मिलेंगे दूसरी वीडियो में इसमें आपको PID controller के बारे में बताऊँगा दोस्तों आपको ये video अच्छे लगी है तो इस video के like करें अपने दोस्तों के शेर करें मेरे चैनल को subscribe करें और भी instrumentations related videos देखने के लिए धन्यवाद जय हिंद जय भारत फंदे मातरम